तीन नंबर में कह रहा है चार के दिखाइए कि एक पूर्णांक के वर्ग में यदि चार से भाग किया जाए तो शेषफल ज़ीरो या एक बचेगा। तो हमने अभी देखा कि प्रत्येक, अभी पिछले क्वेश्चन में क्या देखा कि प्रत्येक धन पूर्णांक का, धन पूर्णांक का वर्ग फोर एम या फोर एम प्लस वन के रूप में होता है, रूप में होता है। हमने यही देखा था, प्रत्येक धन पूर्णांक का वर्ग क्या होता है, फोर एम या फोर एम प्लस वन के रूप में होता है। तो यहाँ इसका मतलब यह हुआ ना, four M plus, four M plus one के रूप में होने का मतलब यह हुआ कि वह या तो चार का मल्टीपल होगा, प्रत्येक धन पूर्णांक का वर्ग जो होगा चार का गुणज होगा या चार के गुणज से एक अधिक होगा, यानी कि शेषफल यहाँ या तो ज़ीरो बचेगा या तो एक बचेगा। अगर वह चार का गुणज हो गया तो उसमें शेषफल ज़ीरो बच जाएगा और चार के गुणज से एक अधिक हुआ तो उसमें शेषफल एक बच जाएगा। तो हम यहाँ लिख सकते हैं, अतः अतः प्रत्येक प्रत्येक धन पूर्णांक का वर्ग, पूर्णांक का वर्ग का वर्ग चार का गुणज होगा गुणज होगा या चार के गुणज से गुणज से एक अधिक होगा, एक अधिक होगा। तो चार का गुणज होगा तो वह वहां शेषफल जो होगा आपका ज़ीरो प्राप्त हो जाएगा, चार के गुणज से एक अधिक होगा तो शेषफल वहां वन प्राप्त हो जाएगा। इसलिए शेषफल जो होगा, शेषफल या तो ज़ीरो आएगा या वन आएगा, ज़ीरो आएगा या वन आएगा। ठीक है, क्लियर हो गया, शेषफल ज़ीरो आएगा या वन आएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर।